मूवी के स्टार्ट में हम दो सीक्रेट एजेंट्स जिनमें एजेंट थॉर्न भी है, उनको सीक्रेट सर्विस के डॉग चार्ली की लीव की बात करते देखते हैं और दूसरा एजेंट एजेंट थॉर्न को व्हाइट हाउस की सिक्योरिटी टीम मैक्स नामी डॉग को देने का कहता है और साथ ही उसकी एबिलिटीज भी दिखाता है, जिस पर एजेंट थॉर्न मान जाता है। सीन्स व्हाइट हाउस पर शिफ्ट होते हैं तो हम देखते हैं कि प्रेसिडेंट बेनेट की वाइफ और उनका बेटा उनके साथ व्हाइट हाउस में रहते हैं और वाइफ तो बेनेट के साथ एडजस्ट कर रही है, लेकिन 12 साल बेटा टीजे को मुश्किल हो रही है क्योंकि प्रेसिडेंट की फैमिली होने की वजह से उसे 24/7 सिक्योरिटी के साथ रहना पड़ता है और वो स्कूल भी उनके साथ ही जाता है, जिस पर कोई भी टीजे से दोस्ती नहीं करता। इस सब की कंप्लेन अपने पेरेंट्स से करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता होता, इसलिए उसने व्हाइट हाउस में काम करते शेफ कूप से दोस्ती की होती है और वो ज्यादातर टाइम उसके पास ही गुजारता होता है। व्हाइट हाउस में ही घूमते हुए एक दिन मैक्स मिलता है, जिससे एजेंट थॉर्न उसे खेलने नहीं देता, लेकिन जब अगली दफा मुलाकात होती है तो उसके सामने बेनेट एजेंट को ऑर्डर्स देते हैं कि वो मैक्स को टीजे के साथ रहने दें और हम देखते हैं कि उसके बाद टीजे मैक्स को अपना फ्रेंड बनाए हर जगह लेकर जाता है, बल्कि वो अगले दिन उसे स्कूल भी लेकर जाता है और मैक्स की वजह से उसकी कुछ स्टूडेंट से दोस्ती भी होती है और वो उसे शाम में होने वाली अपनी पार्टी पर इनवाइट करते हैं। टीजे खुशी खुशी घर जाकर इजाजत मांगता है तो उसे पता चलता है कि वो उस दिन कहीं नहीं जा सकता क्योंकि रशियन प्रेसिडेंट आ रहा है और उसके साथ उसकी बेटी एलेक्स भी होगी, जिसे टीजे ने एंटरटेन करना होगा। ये सब सुनकर टीजे गुस्सा करता है कि आखिर उसे क्यों इतनी कुर्बानियां देनी पड़ रही हैं, लेकिन वो डिनर के लिए तैयार हो जाता है। नेक्स्ट सीन्स में हम देखते हैं कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर के आने पर टीजे की मदर और बेनेट व्लादिमीर के साथ चले जाते हैं, जबकि एलेक्स टीजे के साथ एक रूम में चला जाता है और वहां बातें करते हुए उनकी प्रेसिडेंट के किड्स होने पर अनफेयरनेस पर बॉन्डिंग हो जाती है और वो डिनर स्किप करके छुपते हुए पार्टी में जाने का प्लान बनाते हैं। वो दोनों मैक्स को उधर ही रूम में बंद कर देते हैं और खुद छुपते हुए विंडो से दूसरे रूम में निकलकर रूम से किचन में कपड़े चेंज किए हॉल में मौजूद ट्रिप के लिए आए स्टूडेंट्स में शामिल होते हुए घर से बाहर निकल जाते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि मैक्स भी विंडो खोलकर उनके पीछे आया है। वो दोनों थोड़ी दूर जाकर कपड़े फेंकते ही हैं कि एक वैन उनके पास आकर रुकती है और उससे एक मास्क्ड शख्स निकल कर टीजे को पकड़ते खींचने लग जाता है, लेकिन तभी वहाँ मैक्स आकर टीजे को छुड़वाने की कोशिश करने लग जाता है। इतने में दूसरा किडनैपर भी गाड़ी से निकलता है और मैक्स इनमें से एक को बाइट करता है और वो दोनों गाड़ी में बैठे वहाँ से निकल जाते हैं। टीजे, मैक्स और एलेक्स जब घर जाते हैं तो टीजे अपने गुस्सा करते पेरेंट्स और एजेंट थॉर्न को किडनैपर्स के रशियन बोलने का बताता है, लेकिन बेनेट उसे कुछ और कहने से पहले सोने के लिए भेज देता है। लेकिन टीजे छुप कर सुन लेता है कि वो टीजे की बात पर यकीन नहीं करते हैं। अगली सुबह अमेरिकन प्रेसिडेंट और रशियन प्रेसिडेंट की फैमिली कैंप जाते हैं, जहां वो बॉन्डिंग करके पीस टॉक कर सकेंगे। उधर ही हम देखते हैं कि टीजे ये सोचकर कि एलेक्स को ही सिर्फ उसके बाहर जाने का पता था, इसलिए वो एलेक्स से बात करने से भी मना कर देता है, जबकि शेफ कूप को जाकर पिछले दिन हुई सारी बात बताता है और उधर गार्बेज फेंकने आए हुए रशियन शेफ पर शक करता है। फिर वो सारा दिन उस शेफ को फॉलो करता रहता है और ऐसे करते हुए ही वो उसके पीछे एक कैबिन में जाता है। पहले तो विंडो से खड़ा देखता रहता है, लेकिन जब शेफ की कही बातें ट्रांसलेट करता तो उसका शक पक्का होता है और वो अंदर जाता है, लेकिन उसे पता चलता है कि वो तो सरप्राइज देने के लिए ब्रेड बना रहा था। तभी टीजे को एम्बेरसमेंट और पेरेंट्स को पता चलने से बचाने के लिए एलेक्स वहाँ पहुँच जाती है। वो झूठ बोलकर टीजे और मैक्स को वहाँ से ले जाती है और उसे बातों में बताती है कि उसे अपने फादर व्लादिमीर की सिक्योरिटी गार्ड पर शक है, क्योंकि उसने एक दिन पहले ही एंकल की अपॉइंटमेंट ली है, जिसकी वजह मैक्स की बाइट भी हो सकती है। ये सोचकर अगले दिन से वो सिक्योरिटी गार्ड पर नजर रखने लग जाते हैं और उसे फॉलो करते हुए उसके हाइड आउट में जाते हैं और टीजे मैक्स के साथ कैमरा लगाकर उसे गार्ड के पास वूंड देखने भेजता है। तभी वहाँ एक और गार्ड आ जाता है। वो दोनों बैठे काम कर रहे होते हैं कि टीजे और एलेक्स देखते हैं कि सिक्योरिटी गार्ड के एंकल पर टैटू का जख्म है और तभी एलेक्स के स्नीज करने पर वो दोनों पकड़े जाते हैं। उन्हें जब घर लाया जाता है तो व्लादिमीर एलेक्स पर गुस्सा करता उसे अपने साथ ले जाता है, जबकि टीजे की पनिशमेंट के लिए एजेंट थॉर्न उससे मैक्स ले लेने का सजेशन देता है, लेकिन टीजे के बैक करने पर बेनेट ऐसा नहीं करता। अगले दिन हम देखते हैं कि बेनेट और व्लादिमीर एलेक्स और टीजे को साथ लेकर बोटिंग करने जाते हैं और उधर ही हम किसी को सबके सवार होने से पहले बोट पर कुछ स्प्रे करते देखते हैं। बहरहाल सब बोट पर सवार हो जाते हैं और एंजॉय कर रहे होते हैं, जबकि एजेंट थॉर्न मैक्स के साथ पेरीमीटर चेक कर रहा होता है। तभी स्प्रे करने की वजह से बोट को हुआ नुकसान बढ़ता जाता है और प्लास्टिक ब्लास्ट कर जाती है और सब पानी में गिर जाते हैं। टीजे को तो बेनेट बचा लेता है, लेकिन एलेक्स सबसे दूर जाती जा रही होती है और उसे दूर से भागता आया मैक्स बचाता हुआ शोर पर ले आता है। सब घर जाते हैं तो हम देखते हैं कि अमेरिकन सिक्योरिटी टीम के साथ प्रेसिडेंट और रशियन टीम के साथ प्रेसिडेंट के ऑपोजिशन से तल्ख कलामी हो रही है, जबकि टीजे आकर उन्हें कहता है कि शायद ये किसी की चाल हो सकती है, लेकिन उसकी कोई नहीं सुनता। अगली सुबह टीजे एलेक्स से छुपकर मिलता है और उससे अपने एजेंट थॉर्न पर शक का बताता है और उसकी रीजनिंग पर एलेक्स भी उसकी मानकर सच सामने लाने के लिए तैयार हो जाती है। दूसरी तरफ हम पीस के लिए होने वाले फंक्शन की तैयारी होते देखते हैं और उधर ही बेनेट की वाइफ ने पियानो प्ले करके परफॉर्मेंस देनी होती है। शाम होती है तो एलेक्स और टीजे बीमार होने का बहाना बनाकर रूम में रहते हैं और जब फंक्शन स्टार्ट हो जाता है तो मैक्स को लेकर बैक स्टेज जाते हैं। वहाँ से वो मैक्स को एजेंट थॉर्न को ढूंढने भेजते हैं, जबकि खुद वहीं खड़े होते हैं कि सिक्योरिटी गार्ड के गुजरने पर वो कबर्ड में छुप जाते हैं। कोई उन्हें बाहर से लॉक कर देता है और हम बच्चों की किडनैपिंग की कोशिश करने वाले को ही रूफ पर चढ़कर शैंडलियर की रोप को चीरते देखते हैं। मैक्स उधर आकर उसे रोकने की भी कोशिश करता है, लेकिन उस शख्स के पास नाइफ होती है और वो उससे मैक्स को डराते हुए शैंडलियर गिरा देता है, मगर बच्चों के बाहर आकर चीखने पर बर वक्त टीजे की मदर पीछे होती बच जाती है। टीजे और एलेक्स को घर ले जाकर उन पर फिर गुस्सा किया जाता है और जब वो एजेंट थॉर्न का एंकल चेक करने का कहते हैं तो कुछ भी नहीं निकलता। इस पर व्लादिमीर अमेरिकन सिक्योरिटी से डिसअपॉइंटेड हुए पीस टॉक रोक कर वापस मॉस्को जाने का डिसीजन बताता है और वहाँ से चला जाता है। इस पर एजेंट थॉर्न फिर मैक्स को सिक्योरिटी टीम से हटाने की बात करता है तो बेनेट टीजे की बेगिंग को नजरअंदाज करता हुआ परमिशन दे देता है और वहाँ से चला जाता है। एजेंट थॉर्न विम्पर करते मैक्स को टीजे से दूर ले जाता है और उसे बाहर केज में बंद कर देता है। नेक्स्ट सीन्स में हम देखते हैं कि सुबह होने पर टीजे गमगीन हुआ किचन में योगर्ट खाने आता है और उधर ही कूप भी मौजूद होता है और उससे बातें करते हुए जब टीजे का स्पून नीचे गिरता है तो टीजे कूप के एंकल पर बाइट का निशान देखता है, जिस पर वो सब समझते हुए वहाँ से जाने लगता है, लेकिन कूप उसे रोक देता है। साथ ही वो अपनी identity as Russian agent reveal करता है। टीजे नाइफ की तरफ भागता है तो कूप उसे पकड़कर रेफ्रिजरेटर में बंद कर देता है और उधर खड़े हुए ही ओल्गा को कॉल करके एलेक्स को किडनैप करने के ऑर्डर्स देता है। फिर वो टीजे को वहीं छोड़कर चला जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ओल्गा एलेक्स को व्लादिमीर के बुलाने का बताकर नींद में ही फॉरेस्ट में ले जाती है और जब एलेक्स उससे अपने पापा का पूछती है तो वो उसे बांध देती है। इधर टीजे के चीखने पर केज में सोया मैक्स जाग जाता है और केज में होल टिक करके दूसरी साइड से निकलता कैबिन की विंडो तोड़ता अंदर जाता है और उसकी कमोशन से सिक्योरिटी के साथ साथ पेरेंट्स भी अलर्ट हो जाते हैं। वो उन्हें लीड करता किचन में टीजे के पास लेकर जाता है और वो उसे बाहर निकाल देते हैं तो टीजे उन्हें एलेक्स के खतरे में होने का बताता है। सिक्योरिटी टीम फौरन प्लान बनाने लग जाती है, लेकिन टीजे इतने वेट से तंग आया मैक्स को एलेक्स की जैकेट सुंघाता है तो वो फॉरेस्ट की तरफ भागता है और टीजे सबको उसके पीछे चलने का कहता है, जिस पर वो गाड़ियां लिए मैक्स के पीछे भागते हैं। फॉरेस्ट की तरफ दूसरी साइड पर एलेक्स ओल्गा को हिट करके भागती है तो आगे उसे कूप पकड़ लेता है और उनके एलेक्स को उठाने पर उसका स्लिपर वहीं गिरा रह जाता है, लेकिन वो उससे देखे बगैर उसे वैन में डालते वहां से निकलते हैं। इस साइड पर मैक्स सबको स्लिपर तक लीड करता है और फिर वो फॉरेस्ट के बीच में से रिवर से होता दूसरी साइड पर जाता है, जिस पर एजेंट थॉर्न रोड को आखिर पर बंद करने के ऑर्डर्स दे देता है, जबकि मैक्स भागता हुआ वैन के पीछे जाता है, लेकिन कूप तेजी दिखाकर उससे जान छुड़ाता है, मगर मैक्स फॉरेस्ट से शॉर्टकट लेकर कूप की गाड़ी के अंदर जंप करता है और तभी एलेक्स भी ओल्गा को हिट करती गिरा देती है। मैक्स के कूप को ऑक्यूपाई किए हुए रोड का एंड आ जाता है, जहां पुलिस कार्स और फैमिली मौजूद होती है और पुलिस एलेक्स को निकाल कर कूप और ओल्गा को अरेस्ट कर लेती है। उनके जाने के बाद फादर्स अपने बच्चों से माफी मांगते हैं तो वो दोनों बदले में कुछ डिमांड करते हैं। मूवी के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि दोनों प्रेसिडेंट्स प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीस टॉक्स जारी रखने का बताते हैं और उधर ही मैक्स को ब्रेवरी पर अवार्ड दिया जाता है। उसके बाद प्रेसिडेंट एलेक्स को लिए चले जाता है और एजेंट थॉर्न भी चार्ली के वापस आने पर मैक्स को लेके जाता है और टीजे को उसके पेरेंट्स चार्ली के पपीज गिफ्ट करके सरप्राइज करते हैं। यही मूवी एंड हो जाती है।